हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें, आपके पूरे परिवार को स्वस्थ और निरोगी रखें। तो बिल्कुल टेंशन ना लें, बिल्कुल रिलैक्स रहें। सबसे पहले हमारी वीडियो को लाइक करें दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़। बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करें ताकि आने वाली और भी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। साथ ही कमेंट सेक्शन में राधे राधे जरूर लिखें और वीडियो को शेयर करें। शुरुआत करेंगे दोस्तों, रिलैक्स हो जाइए, टेंशन नहीं लेना है, टेंशन फ्री होकर के बिना लोड लिए स्क्रीन पर आपको दो घड़ियां दिखाई दे रही होगी। फर्स्ट गोल्ड है, सेकंड सिल्वर में है। इन दोनों में से जो भी घड़ी आपको पसंद है, जो आप अपने कलाई पर पहनना चाहते हो या जो आपको मिल जाए तो आपको खुशी हो, वो वाली घड़ी आप चूज़ करें। उसके बाद हम देखते हैं कौन सी इच्छा आपकी पूरी होने वाली है। चलिए शुरुआत करते हैं। फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है, पहले नंबर की गोल्ड वाली घड़ी जिन्होंने चूज़ करी है उनके लिए देख लेते हैं आपकी कौन सी इच्छा है जो बहुत जल्द पूरी होने वाली है। तो दोस्तों, बहुत जल्दी आपकी ज़िंदगी में जो आप चाहते हो, जिस व्यक्ति को चाहते हो, जिसको पाना चाहते हो, जिसके लिए आपने पूरी लाइफ मेहनत करी है, जिसके लिए आपने संघर्ष झेला है, जो लक्ष्य पाना चाहते हो या किसी व्यक्ति को आप चाहते हो उन्हें पाने की इच्छा है, तो ये इच्छा आपकी पूरी होने वाली है। बहुत जल्द आपके परिवार वाले भी मान जाएंगे, आपके पेरेंट्स भी समझ जाएंगे। लेकिन इतना ध्यान रखिएगा, बिना पेरेंट्स की अनुमति के कोई कदम आपको नहीं उठाना है। जो भी करना है पेरेंट्स की मर्जी से ही करना है। पेरेंट्स के खिलाफ जा कर के आपको शादी या आपका लक्ष्य नहीं चूज़ करना है। पहले आप पेरेंट्स को समझाइए, एंड तक समझाइए, जहाँ तक नहीं समझे वहाँ तक पूरी कोशिश लगा दीजिए। उसके बाद आपको नहीं लग रहा है तो अपने रिलेटिव, अपने सगे संबंधी, अपने फ्रेंड्स के पेरेंट्स सभी से बोल के आप समझवाइए। फिर भी नहीं समझते हैं तो लास्ट डिसीजन आपको भगवान के ऊपर छोड़ देना चाहिए। लेकिन आपको भगवान से इतना कहना चाहिए कि मेरे पेरेंट्स के खिलाफ जा कर के ना तो मैं अपनी लाइफ को एंजॉय कर पाऊँगा, ना ही अपने करियर को एंजॉय कर पाऊँगा। ठीक है, क्योंकि देखिए पेरेंट्स का दिल दुखा करके जो व्यक्ति अपने करियर की, अपने लाइफ की शुरुआत करना चाहता है वो कभी सक्सेस नहीं होता है। इस बात को हमेशा गिठान बांध लीजिएगा कि पेरेंट्स खुश हैं तभी आप खुश रहेंगे। और ये चक्री घूमती हैं, घूम फिर करके फिर आती हैं। जब आप पेरेंट्स बनते हैं तो सेम कंडीशन आपके साथ भी क्रिएट होती है। भगवान ना करे फिर सेम आपके साथ यही कंडीशन हो तो आपको बहुत बुरा लगेगा। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि आगे आपको कैसा क्या रहना चाहिए, कौन सी गलतियां आपसे हो रही है, क्या कुछ प्रॉब्लम्स चल रही है लाइफ में, तो क्या कह रहे हैं कार्ड को देख लेते हैं।
कार्ड बता रहा है दोस्तों कि सबसे पहले आपको समझना होगा कि कहाँ गुस्सा करना है और कहाँ नहीं करना है, किससे कैसे बात करनी है, किससे कैसे बात नहीं करनी, क्योंकि बहुत ज़्यादा बात करने का जो आपका रूडली तरीका है वो आपको हर जगह दिक्कत दे रहा। ये तरीका इस कदर से दिक्कत दे रहा है कि आप बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा घबराते हैं, किसी को कुछ बोलने के बाद पछतावा भी होता है, माफ़ी तक मांगने आप चले जाते हैं। आपके अंदर एटीट्यूड नहीं है, जिस वक्त होना चाहिए उसी वक्त आता है, लेकिन हर वक्त आपके अंदर एटीट्यूड ईगो नहीं रहता है। आप हमेशा सबकी मदद के लिए आगे बढ़ते हैं, हमेशा सबकी मदद करते हैं, सभी के लिए अच्छा सोचते हैं, सोच बहुत अच्छी है, पॉजिटिव सोच है और जीवन में आप बहुत आगे जाएंगे। बिल्कुल टेंशन ना लें, लाइफ में हमेशा आप आगे बढ़ेंगे, लेकिन ज़रूरत है तो अपनी कुछ खामियों को पूरा करने। सबसे पहले तो पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करना आपको सीखना होगा। देखिए, पैसा अगर चला गया तो आप दोबारा उसे कमा लोगे, मकान चला गया दोबारा उसे खड़ा कर लोगे, ठीक है। लाइफ में प्यार चला गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आपके नसीब में नहीं था, वापस मिल जाएगा अगर आपकी किस्मत में होगा। लेकिन पेरेंट्स, पेरेंट्स दोस्तों एक बार चले गए तो जीवन भर पछताते रहोगे, ये सोचते रहोगे कि यार मैंने ये डिसीजन कैसे ले लिया, मेरे पेरेंट्स को ऐसा कैसे हो सकता। भगवान करे आपके पेरेंट्स की बहुत लंबी उम्र हो, उन्हें काफ़ी अच्छी सेहत मिले, काफ़ी अच्छी लॉन्ग लाइफ हो उनकी। लेकिन फिर भी कोरोना में काफ़ी लोग इतने परेशान हुए हैं दोस्तों, जिनके बारे में आपने सोचा भी नहीं था, ऐसे लोगों ने साथ छोड़ा है। काफ़ी बच्चों के तो सिर पे से साया तक हट गया है। तो प्लीज़ अपने पेरेंट्स का दिल ना दुखाएं, पेरेंट्स की कुछ बातों को समझे, कुछ उन्हें भी समझाएं, वो क्यों कह रहे हैं, क्या बुरा लग रहा है उनको, क्या नहीं समझ पा रहे हैं, पहले उन चीज़ों को क्लियर करें, उसके बाद उन्हें समझाएं। आपकी लाइफ में बहुत पैसा है, बहुत उन्नति है, बहुत जल्दी आप अपने जीवन में अचीवमेंट भी प्राप्त कर लेंगे, तो टेंशन नहीं लेना है। लाइफ में आपको आगे बढ़ते रहना है, जीवन में हमेशा आगे बढ़ते रहने की सोचें, लाइफ में कभी टेंशन ना लें। लाइफ में जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे प्रॉब्लम्स दूर होती जाएंगी, जैसे जैसे जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे जैसे जैसे प्रॉब्लम सॉल्व होती जाएगी। कभी भी किसी को बुरा नहीं बोलना है, सबके लिए अच्छा सोचना है, सबके लिए अच्छा कहना है। लाइफ में हमेशा ऐसा कार्य करें जिससे सब खुश हों, ऐसा कोई कार्य ना करें जिससे किसी को दुखी हो, कोई परेशान हो, कोई टेंशन में हो। तो रिलैक्स रहें, टेंशन फ्री रहें, कुछ भी ज़्यादा सोचें ना, ज़्यादा घबराएं ना, बिल्कुल रिलैक्स रहें, फ्री रहें माइंड में, और जो होना है उसे होने दीजिए। आप अपनी तरफ से कुछ भी नेगेटिव ना तो सोचें और ना ही करें, ठीक है। गॉड ब्लेस यू, बहुत अच्छी लाइफ है। सेकंड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है, सिल्वर कलर की घड़ी अगर आपने चूज़ करी है, आपके लिए यही कहना चाहूँगी दोस्तों कि आपने ज़िंदगी में जो हासिल करा है, जो चाहा है, जो आपको लग रहा है कि आपके पास होना चाहिए, जो लक्ष्य आपने सोच रखा है, जो कामयाबी आप चाहते हो जीवन में, वो आपको ज़रूर मिलेगी। तो टेंशन फ्री रहें, उस कामयाबी का इंतज़ार करें, लाइफ को अच्छे से एंजॉय करें, टेंशन फ्री रहें। सबसे पहली बात, बहुत ज़्यादा सोचते हो, नेगेटिव बहुत सोचते हो, ऐसे माहौल में रहो जहाँ पॉजिटिविटी आए, ऐसे माहौल में रहो जहाँ से नेगेटिविटी दूर दूर तक आपका साथ ना दे। और अगर नेगेटिविटी आपके ऊपर हावी होने की कोशिश भी करें तो खुद को इतना स्ट्रॉन्ग बनाओ कि नेगेटिविटी को आप दूर कर सको। तो ये चीज़ें हैं कुछ जो आपको समझनी होगी, जाननी होगी, तो प्लीज़ इन चीज़ों को बहुत ध्यान से सुनिए और समझिए। इतना ध्यान रखें दोस्तों कि हमारी ज़िंदगी में हमने अभी तक जो भी फैसले लिए हैं, जो भी करियर के लिए जो भी हमने चूज़ करा है, सब अगर हम बड़े बुजुर्गों के आशीर्वाद से, उनकी सलाह से लेंगे तो हम बहुत आगे जाएंगे। और आपके जीवन में कोई एक ऐसी इच्छा पूरी होने वाली है आपकी बहुत जल्द, जिसका आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, जिसके लिए आप काफ़ी टाइम से सोच के बैठे थे, कब कब ये मैसेज आएगा, कब ये गुड न्यूज़ आएगी, कब ये खबर आएगी, कब ये मेल आएगा, कब ये मैसेज आएगा, कब उधर से जवाब आएगा, तो वो अब कुछ ही दिनों में आपको मिलने वाला है। गवर्नमेंट जॉब के भी काफ़ी आसार नज़र आ रहे हैं। फरवरी 2023 फरवरी में आपको काफ़ी अच्छी जॉब के स्कोप मिलने वाले हैं, बहुत अच्छा सैलरी पैकेज भी रहेगा। साथ ही जो पेरेंट्स की उम्मीदें हैं आपके लिए, उस पर भी आप खरे उतरेंगे। पेरेंट्स को समझने की कोशिश करें, थोड़ा बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद बहुत ज़रूरी है आपके साथ। बहुत जल्दी रूडली बिहेवियर आपका थोड़ा आपको चेंज करना होगा, बहुत ज़्यादा गुस्सा करना, किसी को कुछ भी बोल देना, बिल्कुल परेशान सा रहना, चिड़चिड़ा रहना। अगर आपके साथ प्रॉब्लम है तो आपका सबके साथ शेयर करें, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ज़रूर निकलेगा। अकेले ना घबराएं, अकेले टेंशन नहीं लेना है, सभी के साथ उन बातों को शेयर करें जो भी आपको लगता है कि आपके अपने हैं या आपको सही सलाह देंगे, तो उनके साथ उन बातों को शेयर करें, ठीक है। पेरेंट्स कभी किसी के गलत नहीं होते हैं। आपका जो सोच है अपने पेरेंट्स के प्रति थोड़ी सी आपको चेंज करनी होगी। और इतना ध्यान रखें दोस्तों, परिवार परिवार होता है, परिवार से अलग होने की कोशिश बिल्कुल मत करें। कार्ड ओपन हुआ है जो बता रहा है कि कहीं ना कहीं परिवार से आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, फैमिली प्रॉब्लम्स चल रही हैं, तो थोड़ा ध्यान रखें। बहुत जल्दी लाइफ में कैसा बंदा या किसी बंदी आने वाली है जो आपकी प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व कर देगी, जो आपकी टेंशन को दूर कर देगी, आपकी बेचैनी को दूर कर देगी। घबराना नहीं है, रिलैक्स रहना है। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसे फेस करो, उससे लड़ो, उससे भागो नहीं। जितना भागोगे, जितना टेंशन से दूर जाने की कोशिश करोगे, जितना लड़ोगे, उतनी जल्दी आप उसे फेस कर पाओगे, उतनी जल्दी आप जीवन में आगे बढ़ोगे। लेकिन अगर उससे दूर भागते रहोगे तो वो बड़ी बड़ी प्रॉब्लम बन के आपके सामने आएगी, जो सही नहीं है।
ईश्वर क्या कहते हैं? ईश्वर हमेशा ये कहते हैं कि तू सिर्फ मेरा नाम ले, मैं तेरी ज़िंदगी से दुखों को हमेशा के लिए ख़त्म कर दूंगा। ये जीवन क्यों मिला है? हमें धर्म से जोड़ने के लिए, धर्म के रास्ते को अपनाने के लिए। जीवन सिर्फ इसीलिए मिला और इन चीज़ों को आपको समझना होगा। आप बहुत ज़्यादा मोह माया में फंसे हुए हैं, घर परिवार में, पैसों में, प्यार में, एजुकेशन में, सैलरी में, नौकरी में, इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा उलझे हुए हैं। पहले आप ईश्वर के प्रति ध्यान लगाएं, धर्म के प्रति जुड़ें, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, माइंड में कोई टेंशन होगा ही नहीं। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी के जयकारे लगाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।